आप अपनी ज़िंदगी में कितना पैसा कमा रहे हैं वो जितना महत्वपूर्ण है, उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है आप उस पैसे को कहाँ पे इन्वेस्ट करके कितना रिटर्न कमा रहे हैं। क्योंकि देखिए, शायद पैसा कमाना सबको आता है, परंतु पैसा बचाना सबको नहीं। नमस्कार, मैं Bijay Kumar, Business Consultant, एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आया हूँ आज इस वीडियो के अंदर, जो कि आपको हमेशा चिंतित करता है कि मैं जो धन कमा रहा हूँ, मेरा जो Income है, उसे मैं कहाँ पे इन्वेस्ट करूँ। तो मैं आपको बताऊंगा mutual fund versus other investment, यानी mutual fund investment पे आपको क्या बेनिफिट्स मिलते हैं, क्या पिटफॉल होता है, और अदर investment पे क्या बेनिफिट और क्या पिटफॉल होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं, परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। तो सबसे पहले देखिए mutual fund versus public provident fund. देखिए जो mutual fund है ना, ये एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी ऑफर करती है, but PPF public provident fund जो कि गवर्नमेंट स्कीम है और उसमें गवर्नमेंट रिटर्न देती है। Investment रिस्क को अगर देखें तो mutual fund पे देखिए रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा होता है, क्योंकि mutual fund एक ओपन मार्केट में इन्वेस्ट कर रहे हैं, परंतु PPF में रिस्क बहुत कम होता है, क्योंकि इसमें देखिए गवर्नमेंट आपको रिटर्न देती है और इसमें फिक्स एनुअल इंटरेस्ट मिलता है। इसके बाद देखिए रिटर्न पोटेंशियल को अगर हम देखें तो mutual fund पे रिटर्न वेरी करते हैं। अगर आप लिक्विड फंड पे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको पाँच से छः परसेंट रिटर्न मिल जाता है, परंतु अगर आप इक्विटी फंड पे इन्वेस्ट करते हैं यानी रिस्की एसेट पे आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको साल का अठारह परसेंट तक भी रिटर्न मिल जाते हैं। परंतु PPF में देखिए आपको सात से आठ परसेंट रिटर्न मिलती है हर साल, हालांकि सरकार की रेट बदलती रहती है हर साल। और इसके बाद देखिए Investment ड्यूरेशन, देखिए mutual fund पे किसी भी प्रकार की कोई ड्यूरेशन नहीं होता है, आप किसी भी वक्त अपना पैसा निकाल सकते हैं, परंतु PPF में पंद्रह साल की ड्यूरेशन होती है, उसके बाद जाके आप विड्रॉल कर सकते हैं। अब देखिए टैक्स सेविंग को अगर देखें तो हर प्रकार की mutual fund को टैक्स बेनिफिट्स नहीं मिलता है, सिर्फ इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम को ही टैक्स फ्री बेनिफिट मिलता है। परंतु PPF में देखिए वन पॉइंट फाइव लाख तक आपका टैक्स फ्री होता है और वन पॉइंट फाइव लाख का जो भी इंटरेस्ट मिलते हैं वो भी टैक्स फ्री होता है। और पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन की अगर हम बात करें तो mutual fund के अंदर पोर्टफोलियो बहुत डाइवर्सिफाइड होता है और वो हर प्रकार की निवेश करते हैं, लाइक कभी बॉन्ड खरीद लेते हैं कंपनियों की, कभी शेयर खरीद लेते हैं कंपनियों की, परंतु PPF में ऐसा नहीं होता है, वहाँ पे आपको फिक्स रिटर्न देती है क्योंकि ये गवर्नमेंट स्कीम है। और देखिए अगर आप रिस्क फ्री investment में डालना चाहते हैं लाइक सात से आठ परसेंट रिटर्न के लिए और एक लंबे समय के लिए आप रहना चाहते हैं तो फिर आप PPF को प्रीफर कर सकते हैं। और अगर आपको फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए यानी जब चाहे आप अपने पैसे को निकाल सकते हैं, उसे लिक्विडेट कर सकते हैं और थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेके थोड़ा ज़्यादा आप रिटर्न कमाना चाहते हैं तो फिर देखिए आप mutual fund पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब दूसरा देखिए mutual fund versus fixed deposit. सबसे पहले रिटर्न की अगर हम बात करें तो mutual fund में रिटर्न लो भी हो सकता है, हाई भी हो सकता है, परंतु Fixed Deposit में ना रिटर्न जो है ये आपको बैंक बोला होगा, यानी पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट जो भी आपको बोला होगा वो आपको मिलेगा।
और आरओआई की अगर हम बात करें तो mutual fund में देखिए आपको आरओआई मिलता है मार्केट परफॉर्मेंस के हिसाब से। अगर मार्केट अच्छी चल रही है, अगर स्टॉक्स अच्छी चल रही है mutual fund के, तो आपको अच्छे रिटर्न मिल जाती है। परंतु Fixed Deposit में देखिए आपको मार्केट से कोई लेना देना नहीं है, आपका पैसा उतनी ही रेट से ग्रो करेगी जितना रेट से आपका Fixed Deposit का इंटरेस्ट है। अब रिस्क देखिए, mutual fund का रिस्क थोड़ा सा ज़्यादा है क्योंकि mutual fund मार्केट के ऊपर डिपेंडेंट है, परंतु एफडी को जीरो रिस्क माना जाता है क्योंकि देखिए कोरोना जैसी महामारी के दौरान भी जिनका जैसा इंटरेस्ट रेट था वही इंटरेस्ट रेट उनको मिल रहा था। एक्सपेंसेस की अगर हम बात करें तो mutual fund के अंदर देखिए बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, लाइक एंट्री कॉस्ट लगते हैं, एग्जिट कॉस्ट लगते हैं, फंड मैनेज करने के लिए फंड मैनेजमेंट कॉस्ट भी लगते हैं, ब्रोकरेज कॉस्ट भी लगते हैं। परंतु एफडी के केस में ना किसी प्रकार का कोई कॉस्ट आपको नहीं लगते हैं, क्योंकि देखिए अगर आपके अकाउंट में पैसे पड़े हैं आप खुद नेट बैंकिंग के थ्रू एफडी कर सकते हैं या फिर बैंक के पास जाके आप एफडी करा सकते हैं। और प्रीमेच्योर विड्रॉ की अगर हम बात करें तो देखिए mutual fund में आप प्रीमेच्योर विड्रॉल कर सकते हैं, इसमें आपको कोई चार्जेस नहीं लगते हैं। परंतु Fixed Deposit में जब आप प्रीमेच्योर विड्रॉल करते हैं तो आपको पेनल्टी लगते हैं। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही था, परंतु Investment के ऊपर कंपैरिजन करते हुए और भी ऐसे मैं वीडियो लेके आऊँगा। अगर आप उसे भी देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें। तब तक के लिए मैं Bijay Kumar आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।